नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो है डेली स्वैग का और इसका टाइटल है Greece insulted Pakistan in the UN, washed Pakistan on Kashmir. अच्छा भाई, मतलब धो दिया कश्मीर पर पाकिस्तान को। यूएन में ग्रीस ने कुछ कहा है, भाई उसने भारत का पक्ष लेके कहा होगा भाई देखिए ग्रीस और भारत के जो रिलेशंस हैं वो बड़े अच्छे हैं और अब तो और ज़्यादा अच्छे हो रहे हैं। मिडिल ईस्ट कॉरिडोर में ग्रीस भी शामिल है और ग्रीस की टर्की से नहीं बनती है, टर्की जो है वो कश्मीर पर पाकिस्तान का साथ देता है, तो भाई ग्रीस और टर्की में नहीं बनती है तो ग्रीस जो है वो भारत का साथ दे रहा है। पॉलिटिक्स है सर, पॉलिटिक्स। और राजनीति में तो भारतीय बड़े आगे हैं बॉस, डिप्लोमेसी देख रहे हैं ना आप, बहुत आगे हैं, बहुत। अब तो दिखाना शुरू किया है, पहले तो हम लोग चुप थे कि चलो चलो कोई बात नहीं, कर लो तुम लोग कर लो, अब हम शुरू हुए हैं पॉलिटिक्स करना। अब देखिए चाइना बौखलाया हुआ है, फिलीपींस पर जयशंकर साहब ने एक छोटा सा बयान दिया है और चाइना भड़क गया है। अब उसको बात समझ में आने लगी कि बेटा अब ये इंडियंस खेल रहे हैं, तो बेटा तुम लोग राजनीति अभी नहीं जानते हो, राजनीति यहाँ ना डीएनए में घुसी हुई है राजनीति, तो अभी तो देखते रहो राजनीति क्या करेगी। चलिए वीडियो देखते हैं।
सर आज ग्रीस कंट्री है कि उसने यूएन के अंदर बैठकर पाकिस्तान के अगेंस्ट और इंडिया के हक में बयान दिया है कश्मीर को लेकर। उस ग्रीस कंट्री का कहना है कि पाकिस्तान जो है वो अपने कश्मीरियों पर जुल्म कर रहा है, उनके हकूक़ नहीं दे रहा। तो हिंदुस्तान के बारे में बात की, कहने लगे कि हिंदुस्तान डेवलपमेंट के काम कर रहा, बहुत तरक्की की तरफ लेकर चला गया। और एक जो कि बजट जो पेश करते हैं सर, वो कहते हैं चौदह बिलियन डॉलर्स का हिंदुस्तान बजट दे रहा है और पाकिस्तान क्या दे रहा कश्मीर को। ये यूएन के अंदर ग्रीस ने पाकिस्तान के अगेंस्ट बयान दिया, क्या कहना चाहेंगे? आहिस्ता आहिस्ता यूए यूएई ने भी, मिडिल ईस्ट सारा भी कश्मीर को इंडिया का पार्ट मानता है, जो कि इंडिया के पास कश्मीर है, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए इंडिया, हमारे जो कश्मीरी हैं, कुछ कश्मीरी ऐसे हैं जो कहते हैं हम खुश हैं, उन्हें सब कुछ वहाँ पे मिल कश्मीर में, इंडिया में।
किधर? इंडिया में,
हमारे कश्मीरी वो सब कह रहे हैं हम सारे नहीं, उस उनमें से सेवेंटी परसेंट है जो कह रहे हैं हम खुश हैं हाँ जी, आप शायद सोशल मीडिया देखते हैं, आप सोशल मीडिया में देखें, हमारे कश्मीरी खुद कहते हैं कि हम इंडिया में खुश हैं।
इंडिया के साथ।
उनमें से थर्टी परसेंट है जो कहते हैं कि हम आज़ाद होना चाहते हैं। देखें उन्हें हर सहूलत वहाँ पे मिल रही है, उन्हें हर चीज़, मैं तो कहता हूँ वो पागल है जो हमारे साथ अटैच होना चाह रहे हैं, वो पागल है। हाँ जी, मैं कह रहा हूँ उधर वो ठीक है, सेवेंटी परसेंट कश्मीरी कह रहे हैं हम खुश हैं। आप सोशल मीडिया में देख सकते हैं। अब देखें, आप जैसे बता रहे हैं कि यूरोपीय यूनियन ने उनका उनके हक में बात की है, वो इसीलिए की है, दुनिया भी देख रही है।
अब इंडिया जो है, इंडिया ऊपर वाले लेवल पे है, उनका जो भी सीन है, अपने मुल्क को चला रहा है, जिस तरह भी चला रहा है, अपनी आवाम को भी लेके चल रहा है साथ, हर सहूलत दे रहा है।
हमारे यहाँ पर लोग इंडिया के बारे में बुरा और नरेंद्र मोदी को गलत कहते हैं। क्या आपको लगता है कि वो इंसान ने एक अपने मुल्क को ज़ीरो से उठाकर आज हीरो बना दिया, पांचवी बड़ी मईशत बना दिया, आज उनके फॉरेन रिजर्व पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी से ज़्यादा है, इतने वो तरक्की कर गया, तो और वो क्या करे अपने मुल्क के लिए? कोई इस तरह का लीडर हमारे पास है?
सर हमारे पास तो एक ही लीडर था,
सर आपकी इकॉनमी से सिर्फ ज्यादा नहीं है, हमारा जो फॉरेन रिजर्व है वो सिर्फ आपकी इकॉनमी से ज्यादा नहीं है, दो गुना है करीब करीब, डबल। पूरे पाकिस्तान की इकॉनमी जितनी है उससे करीब करीब डबल है भारत का फॉरेक्स रिजर्व। इकॉनमी तो छोड़ दीजिए सर, हमारी इकॉनमी छोड़ दीजिए, हमारा सिर्फ फॉरेक्स रिजर्व आपकी पूरी इकॉनमी से, आपके पूरे जीडीपी से करीब करीब डबल है।
एक ही लीडर था इमरान खान, जिन्होंने गंवा ली है, जो इन हमारी आवाम ने उनको समझा ही नहीं है। इमरान खान है, आज भी वो हमारे लिए खड़ा हुआ है, जेल में बैठा हुआ है, ठीक है। अगर नरेंद्र मोदी की बात करें, देखिए काफिर जो है ना कभी भी मुसलमान मुसलमान के हक में नहीं बोलेगा। और ना ही
सर ये वाली बातें करके आपको नहीं लगता कि आप मुझे एजुकेटेड लग रहे हैं?
अरे तो मुसलमान कौन से पाकिस्तान के मुसलमान काफिरों के हक की बात कर लेते हैं? पूरी दुनिया में मुसलमान कौन सा मुसलमान काफिरों के हक के बारे में बात कर लेता है, बता दो जरा। आप काफिरों के हक की बात ना करो तो यह आपका हक, हम आपके हक के बात ना करें तो जी आप गलत कर रहे हो। भाई फॉर्मूला तो एक ही होगा ना। अगर इधर formula one plus one equal to two होता है तो आपके यहाँ one plus one equal to eleven नहीं हो जाएगा ना, one plus one equal to two ही होगा। फॉर्मूला सेम अप्लाई होगा ना। आप कौन सा अच्छाई कर देते हो काफिरों के लिए, आप कौन सा अच्छे बोल बोल देते हो काफिरों के लिए? तो आप काफिरों को गालियां दो और बदले में काफिर गाली दे दे, देखो जी ये तो गलत कर रहा है, ये तो हमारा भला नहीं सोच सकते। अबे तो तुम कौन सा भला सोच रहे हो बे? भला सोचोगे तो सामने वाला भी भला सोचेगा, इज्जत दोगे तो सामने वाला भी इज्जत देगा, सामने वाले के खिलाफ साजिशें करोगे तो सामने वाला भी साजिशें करेगा, सामने वाले के रिलीजन को नीचा दिखाओगे सामने वाला भी आपके रिलीजन को नीचा दिखाएगा। न्यूटन्स थर्ड लॉ सर, वो सब पर लागू होता है, हर एक्शन का रिएक्शन होगा। तो इधर वाले भी याद रखें कि क्या एक्शन करना है उसका रिएक्शन होगा, इधर वाले भी याद रखें क्या एक्शन करेंगे उसका रिएक्शन होगा, दोनों पर सेम फॉर्मूला लागू होगा। रिजल्ट जो आएगा वो बात की बात, फॉर्मूला तो एक ही लागू होगा।
लग रहे हैं ऑन द कैमरा इस किस्म की बातें करेंगे। अगर ये वीडियो कोई नॉन मुस्लिम या हिंदुस्तान से कोई इंडियन अपने प्राइम मिनिस्टर के बारे में ये बातें सुनेगा तो हमारे लिए उसके दिल में क्या मोहब्बत पैदा होगी या वो भी उल्टा हमसे नफरत करेगा?
सर देखें, मैं वही बात कर रहा हूँ ना, ये हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि कभी भी काफिर जो है ना मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता।
सही
आप जितना मर्जी उनके साथ कर लें, वो भी कर लें, एंड वो आपको धोखा ही देगा।
सही।
नरेंद्र मोदी ने कभी पाकिस्तान का अच्छा नहीं सोचा। अब आपको भी पता है कि पाकिस्तान ने काफ़ी दफ़ा इंडिया के साथ अच्छा किया है। ये इन्होंने पीछे ये जो सिख यात्री थे उनका पानी पाकिस्तान ने अपने अंदर लिया है। अब इस तरफ इंडिया ने उनका साथ नहीं दिया। पाकिस्तान ने काफ़ी इस तरह के मौके हैं जहाँ पे इंडिया का साथ दिया है। और इंडिया देखिए सर, इंडिया में कोई धमाका होता है, कोई मसला मसाइल होता है, वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम देता है।
इंडिया ने भी बड़े मौके पर पाकिस्तान के साथ, और हम भी हमारे मुल्क में जो भी होता है वो इंडिया के नाम हम कहते हैं,
हम नहीं कहते, हम नहीं कहते, हम हम तालिबान का इल्ज़ाम लगाते हैं, तालिबान पे इल्ज़ाम लगाते हैं। हम इंडिया का नहीं कहते।
तो क्या हम इंडिया का नाम नहीं ले सकते?
इंडिया का देखे सर, दे, अब इंडिया जो है वो ब्लेम सीधा सीधा हम पे डाल रहा है। वो कह रहा है कि जी
और जो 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 ब्लेम लगाए हैं उसके पीछे प्रूफ मिले ना, पुलवामा के पीछे प्रूफ सबूत मिले, उसके बाद छब्बीस ग्यारह में जो मुंबई में अटैक हुआ उसके ऊपर भी प्रूफ्स मिले हमारे।
सर वही मैं आपको वही तो बता रहा हूँ ना, उन्हें जब कोई बात नहीं मिलती वो ब्लेम सारा पाकिस्तान पे डाल देते हैं।
नहीं नहीं, वो कोई ना कोई भाई मसला होता है बीच में, तो यूएन के अंदर उसके केस चला तो पता लगा कि पाकिस्तानी उसके बीच में छब्बीस ग्यारह में मुंबई में जो अटैक हुआ उसके अंदर भी हम इन्वॉल्व थे, और ये पुलवामा हुआ उसको भी हमने कंडम किया कि भाई हमारी गलती है। आप कैसे देखते हैं इन चीज़ों को? तो कहीं ना कहीं हमारे कसूर तो होता ही, वो इल्ज़ाम लगाते हैं।
सर मैं वही
क्या ख्याल है?
सर मैं आपको वही बता रहा हूँ ना कि जो नरेंद्र मोदी का वो यही चाहेगा पाकिस्तान को दुनिया में बदनाम किया जाए।
तो वो वो देखें, आज अगर वो चाहेगा भी तो हमें इतना बड़ा होना चाहिए कि अगर कोई भी चाहे तो इसको हमारे कोई बराबरी ना कर सके। आज हमारे हालात इतने हैं कि हम ब्लेम्स दूसरों पर डालने के बजाय अपने ऊपर कंडेम करें कि भाई हमारे हालात ही सही है इसीलिए हमारे साथ ये हो रहा है।
ऐसे ही ये तो आप बात ठीक है
आपको नहीं लगता कि हम पैसों की गुर्बत इस टाइम पैसे पावर होने की वजह से इसराइल छोटे से मुल्क पूरी दुनिया को कंट्रोल कर रहा है?
सर। वो आपको मैं यही बता रहा हूँ, एक पावर है इसराइल, उसका सारे साथ दे रहे हैं। इसराइल इसराइल जो मुल्क है उसने कर्जे दिए हुए हैं। हम इसलिए नहीं बोल रहे, मुस्लिम कंट्री इसलिए नहीं बोल रही
आपको नहीं लगता कि आज आपके घर में भी एक भाई के पास करोड़ों रुपए आ जाएं और वो गलत भी बात करेगा तो साथ तालियां बजाएंगे, वाह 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 बड़ी अच्छी बात की इसने।
जी।
कोई रिश्तेदार में ही पैसे आ जाएं तो वो भी ऐसी दुनिया पैसों के मानती कि नहीं मानती?
ऐसे ही है, पैसे को मैं पैसे को सलाम है, पैसे को ही सलाम है,
तो आपको नहीं लगता कि आज हम गुर्बत में हालात में इसीलिए दुनिया हमारी बात नहीं सुन रही?
इसीलिए आपसे।
बिल्कुल ऐसा नहीं। अमेरिका इतना बड़ा पैसे वाला है, इतना बड़ा पैसे वाला है, है ना पैसे वाला, लेकिन इराक में जब डब्ल्यू एम डी नहीं मिले, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का मामला नहीं मिला, तो लोगों ने, लोगों, लोग उसके खिलाफ गए ना, हम भी उसके खिलाफ गए। पैसे से उसने हमारी आवाज तो नहीं दबा दी, और मैं तो आज भी उसके खिलाफ हूं कि इराक में जिस कॉज को लेकर आपने अटैक किया, इराक को आपने तबाह कर दिया, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन किधर मिले? यानी कि आपने सिर्फ इराक को लूटा। हम तो आज भी कहते हैं खुलेआम, और दुनिया के कई देश अमेरिका के खिलाफ खड़े हैं इस बात को लेकर।
पैसे से सब कुछ नहीं लिया जा सकता सर। ये पाकिस्तानियों को लगता है कि मेरे पास पैसा होगा तो मेरे पास इज्जत भी आ जाएगी और मेरा डर भी आएगा, और गलत बात को भी लोग सही बात बोल देंगे। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल ये सब फालतू की बातें हैं कि पैसा लेकर कोई कंट्री जो है किसी दूसरी कंट्री की झूठी बात को भी सच बता देगी, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं पैसे देता हूं आप लोगों को, आप किसी से झूठा साबित करवा के किसी कंट्री से दिखवा दो, बताओ। इज्जत कमाई जाती है सर, खरीदी नहीं जाती, याद रखना ये बात। किसी भी कीमत पर हर कोई पाकिस्तानी और पाकिस्तान जैसा नहीं होता कि बिक जाएंगे।
आप सही कह रहे हैं।
तो कैसे ठीक होगा ये?
सर ये जब तक हमारे हुक्मरान नहीं ठीक होंगे, देखें एक घर का सरबराह है ना, उसने अपने घर को लेके चलना होता है, ठीक है, सरबराह ही घर की इज्जत बनाता है, ठीक है।
हाँ जी।
जब हमारे सरबराह नहीं ठीक होंगे तो हमारी इज्जत नहीं होगी।
क्या रिलेशन बेहतर करनी चाहिए? इसहाक डार साहब जो कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कहा है कि हम
और घर की फैमिली जब तक अच्छी नहीं होगी तो घर का सरबराह भी अच्छा नहीं होगा। जैसी घर की फैमिली होगी वैसा ही घर का सरबराह होगा। पहले अपने आप को ठीक करिए। आपके अंदर कितनी नफरत भरी है नॉन मुस्लिम्स के लिए, आपके अंदर नफरत कूट कूट कर भरी है। इतनी नफरत अगर हम में आ जाए कि जो जितने भी नॉन हिंदू हैं उनके खिलाफ, तो भाई साहब हम भी डूब जाएंगे, हमारी डेवलपमेंट भी मर जाएगी। इसलिए हम ये नफरत नहीं सिखाते। नफरत आपके लिए सुसाइडल है सर, और वो दिख गया है, रिजल्ट दिख गया है। जिस जिस कंट्री ने नफरत की है, नफरत की बुनियादें डाली हैं, मजहब के नाम पर नफरत बढ़ाई है, उस उस कंट्री की हालत देख लीजिए। सीरिया हो, सूडान हो, लेबनान हो, फिलिस्तीन हो, पाकिस्तान हो, अब उसमें बांग्लादेश भी जा रहा है। खैर उनको भी अभी बात, एक्चुअली आप लोगों को बातें कम समझ में आती है ना। आप लोगों को चुभोने के लिए एक पिन चुभो दो, आप लोग भभक जाते हैं फौरन और ढप, सोचते नहीं है। आप लोगों को पोक करना बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। और जो दिमाग से बड़ा गेम खेल रहा होता है ना, वो धीरे से आपको हल्के से पिंच चुभो देता है और आप लोग फैल जाते हो बस।
ये कहा है कि हमें ताल्लुकात इंडिया के साथ बेहतर करने चाहिए, हम इंडिया के साथ ट्रेड करना चाहते हैं। उन्होंने ये कहा कि इंडिया और जो अफ़गानिस्तान के दरमियान का जो रास्ता है उसको हम बंद कर रहे हैं, लेकिन इंडिया के साथ हम ट्रेड करना चाहते हैं। क्या लगता है ट्रेड होनी चाहिए?
सर आप जितना मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, बिजनेस करना चाहिए, अच्छी बात है, आप भी ठीक कर रहे हैं, लेकिन इंडिया आपको एंड धोखा ही देगा।
अच्छा।
हाँ तो जा भाई मत करना, क्यों धोखेबाजों के पास क्यों आ रहे हो तुम लोग भीख का कटोरा लेके? ट्रेड सर करते हैं ना ट्रेड, ट्रेड बंद भी तो आप ही लोगों ने की थी।
और हम तो चाह रहे थे कि कोई ऐसा फैसला ले पाकिस्तान की तरफ से कि हमारे ऊपर ब्लेम ना आए। अब कर लो शुरू ट्रेड। बिलबिला रहे हो ना चार साल से, बिलबिला रहे हो चार साल से, बिना बंदूक की गोली खर्च किए तुम मरोगे, क्योंकि नफरती सोच है तुम्हारी। कर लो।
गलती तो हमारी है ना, पैसे देते हैं हम तो वो आदि
सर वो मांगते हैं, वो जलील करते हैं, मांगते हैं। हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम जलील हों, हम हमें और भी बड़े काम होते हैं।
सही हो गया। क्या अदालतों में इंसाफ मिल रहा है?
नहीं सर,
तो जब हम इंसाफ ही नहीं दे रहे तो हम ये कैसे कैसे हम उम्मीद रखें कि अल्लाह से कि भी भाई वो इधर हमारे ऊपर रहमत नाजिल करेगा?
आज बेशक ऐसे ही है।
और हमने कोर्ट की बात की है तो पता नहीं है कितने पाकिस्तानियों को, वही मैं कहता हूं ना कि अंग्रेजी अखबार जो है, अंग्रेजी वेबसाइट है, वो खबर छाप देती है, अपना समझ लेती है भैया मेरा काम पूरा हुआ, और ये नहीं समझ पाती कि पाकिस्तान में 90% लोग अंग्रेजी नहीं पढ़ सकते और उनको चूरन देना आसान है। आपके किसी हाई कोर्ट के छह जजों ने, छह जजों ने लिखा है कि आईएसआई उन पर दबाव डालती है, उनके काम में दखल अंदाजी करती है। क्या बात करते हो सर? अब तो ये, अब घाव तो भर गए, अब वो घाव फूटने लगे हैं। देखो फूट गए, छह जज फूट गए, मवाद भर गया अंदर आपके, अब वो फूट फूट कर बाहर निकल रहा है, हर तरफ से निकलेगा, पूरे शरीर से निकलेगा, निकल रहा है ना। मैंने फिर कहा है आप लोग एनालाइज कीजिए कैसे चीजें हो रही हैं, बस देखते जाइए।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
नाम आपका?
मिर्ज़ा ज़ुहैब।
क्या करते हो?
मैं लॉ कर रहा हूँ।
ज़बरदस्त। बात करने का पर्पस आपसे ये है, क्या लगता है कि वर्ल्ड वाइड के अंदर कौन सी कंट्री की ज़्यादा रिस्पेक्ट होगी, पाकिस्तान की या फिर हिंदुस्तान की?
ऑब्वियसली पाकिस्तान की।
पाकिस्तान की रिस्पेक्ट ज़्यादा है। किस हवाले से पाकिस्तान की रिस्पेक्ट ज़्यादा और कौन कौन से मुल्क हमारे रिस्पेक्ट करते हैं, ज़रा नाम लेके और उनकी आवाज़ में बताइएगा।
देखें अगर हिंदुस्तान की बात आए तो मुस्लिम उसमें भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है।
नहीं, मैं मुस्लिम्स की और हिंदू की, सिखों की, ईसाइयों की बात नहीं कर रहा, मैं रिस्पेक्ट की बात कर रहा हूँ।
और
आज अगर खड़े हो मसला मसाइल में फंसा हो पाकिस्तान तो साथ कौन देगा और कौन
वकील वक, वकील बनने वाले हैं, लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं, कोर्ट में गई है तो जज ने कहा कि हाँ भाई मर्डर का केस है, बताओ भाई क्या बोल रहे हो। तो सर वो क्या है ना कि जो किताब में हमने पढ़ा था कि किताब में ये पढ़ा था कि हिंदुस्तान हमारा जो दुश्मन है और वहां पर ना मुसलमानों पर बड़ा जुल्म होता है। जज बोलेगा कि अबे मर्डर केस है भाई, मर्डर केस की बात कर। नहीं सर मैं वही बता रहा हूं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों पर बड़ा जुल्म होता है। यह है फ्यूचर। ऐसे लोग वकील बनेंगे तो सोचो क्या करेंगे। इन सभी चार धाराएं पूछ दूंगा ना पाकिस्तानी कानून की, घंटा ना बता पाएंगे।
अबे तुमसे ज्यादा पाकिस्तान के कानून मुझे पता है, लॉ की पढ़ाई कर रहे हो ना।
कौन दुनिया में चीख चीख कर बताएगा कि भाई पाकिस्तान जो है वो सही कर रहा है, चाहे कुछ भी हो जाए।
देखिए चीन एक बहुत बहुत बड़ा मुल्क है, ठीक है, चाइना, ठीक है, और बस यही है।
चाइना और दूसरा बस। <laughs> देखा गाइस, हमारी काउंटिंग ख़त्म हो जाती है बिकॉज हमारे रिलेशन हमारे पड़ोसियों के साथ या किसी के साथ भी इतने बेहतर नहीं है।
हम्म,
आप हमारे देखो भाई, आप अफगानिस्तान के साथ देखो हमारे रिश्ते ख़राब हैं, आप ईरान के साथ देखो तो वहाँ पर भी रिश्ते हालात ख़राब हैं।
बहुत
अभी रिसेंटली मैं आपको एक बात बताता जाऊँ कि ग्रीस एक कंट्री है जिसने यूएन के अंदर इंडिया का साथ दिया है कश्मीर के अगेंस्ट। कहा है कि पाकिस्तान जो है वो कश्मीर पर ऑक्यूपाइड है, जो कश्मीर ओरिजिनल में हिंदुस्तान का है। तो क्या कहेंगे कि बड़ी बड़ी कंट्रीज भी, जितनी बड़ी कंट्रीज है पाकिस्तान के साथ नहीं हिंदुस्तान के साथ क्यों दे रही है कश्मीर के मामले में? क्या कश्मीर हमारा पार्ट नहीं है?
बिल्कुल हमारा ही है।
तो लोग हमारा साथ क्यों नहीं देते?
रिलेशन की वजह से पाकिस्तान के दूसरे मालिक के साथ मतलब कह ले कि एक पाकिस्तान मेरे ख्याल में कोई कम्युनिटी है ही नहीं है, ठीक है। तो अपने पाकिस्तान के दूसरे मालिक के साथ कोई इतने अच्छे खासे रिलेशन नहीं है, और हिंदुस्तान दूसरे मालिक को भी हर जगह हर टाइम पे मतलब सपोर्ट करता है।
खुद को भाई ने एक मिनट के भीतर एक्सपोज कर दिया। अभी तो ये कह रहा था कि जी पाकिस्तान की इज्जत बाहर बहुत ज्यादा है, सबसे ज्यादा। मुजम्मिल भाई ने पूछा तो एक कंट्री आई, अब कह रहा है कि नहीं नहीं वो भारत के रिलेशन बड़े अच्छे हैं। अबे अकल के अंधे, लॉ की पढ़ाई कर रहे थे भाई साहब। जो भी अगर इनके फादर मेरा वीडियो देख रहे हैं, इन भाई साहब के ग्रीन कुर्ते वाले के, भाई साहब आपका बेटा जो है वो लॉ में आपको उल्लू बना रहा है, बाकी समझ लो आप क्या पढ़ रहा है ये। चेक करो सर इसका, जल्दी से जल्दी चेक करवाओ इसका।
आपने अपनी जुबान से खुद उनकी तारीफें कर दी। भाईजान, कश्मीर का बेसिकली जो इशू है, आपके पता है कश्मीर का मामला क्या है? वकील है आप, हिस्ट्री तो पढ़ेंगी, पढ़ी होगी आपने।
आ, नहीं।
लॉ कर रहे हैं?
जी बिल्कुल, अभी स्टार्ट किया है।
पढ़ रहे हैं? अच्छा, अभी स्टार्ट किया, कोई मसला नहीं है। आप पढ़िएगा कश्मीर के बारे में पढ़िएगा। क्या लगता है कि इस टाइम डेवलपमेंट की तरफ, तरक्की की तरफ कौन जा रहा है? हम जा रहे हैं या फिर हिंदुस्तान?
हिंदुस्तान जा रहे हैं।
किस तरह से?
हर तरह से ही। हर ये ये बात मैंने पहले की है, उनके दूसरे मालिक के साथ रिलेशन बहुत अच्छे जा रहे हैं, ठीक है।
क्यों?
इस वजह पाकिस्तान का मतलब मैं आपने पहले भी बात किया है कि काउंटिंग ही ख़त्म हो जाती है, ठीक है, और नहीं हिंदुस्तान का दूसरे मालिक बहुत अच्छे हैं, बहुत ठीक है, हर जगह पे हर हर टाइम पे वो के साथ ताल्लुकात लेन देन अपना एक्सपोर्ट इम्पोर्ट सब कुछ ठीक है।
बिल्कुल बहुत अच्छा लगा। मैं आगे चलना चाहूँगा, आप में से कोई बात कर सकता? आप करेंगे?
सर मेरे पैसे नहीं मिल रहे, आओ राशन नहीं मिल रहा, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अब भीख मांग रहा हूँ सर, मेरा पाँव टूटा हुआ सर, एक्सरे देख सकते हैं सर, प्लीज़ सर मरियम नवाज से ये कहते हैं कि हमारे प्लीज़ का मैंने नो सर।
नशा करते हो आप? कोई नशा नहीं करते?
नो सर।
अभी टेस्ट करवा लूँ?
करवा लो सर।
मैं बच्चों से पूछा, बच्चों पापा नशा करते हैं कोई?
नशा करते हैं? करते? अच्छा ये है, अभी वो छोटी बच्ची उसे क्या पता होगा, आपसे खड़ा हुआ नहीं जा रहा अभी।
सर मेरा पाँव टूटा हुआ है।
यार ये नशा, नशा ही लगता है कि नहीं है बाबा जी?
लगता है
नशा ही लग रहा है ना। वो कह रहा मैं नशा नहीं करता। नशा करते हो?
सर। मेरे ये देख लें, कहीं भी लगा।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। अल्लाह दा एहसान।
नाम आपका?
राशिद अब्बास।
क्या करते हैं?
ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ।
सॉरी?
ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ।
अच्छा सर, क्या लगता है कि क्या मुल्की जो हालात हमारे देखते हैं कि इन सब के देखते हुए कश्मीरी भाई हमारे पास आएंगे, अ, जो कि ऑक्यूपाइड इंडिया के, इंडिया के कब्जे में, जो कि हमारे पास आएंगे? वो नहीं आएंगे।
ਨਹੀਂ ਆਏ, ਨਹੀਂ ਆਏ।
क्यों?
ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਮੁਸੱਲਤ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ।
अच्छा, आज एक मुल्क है Greece के नाम से सर, उसने यूएन के अंदर हमारे खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ और इंडिया के हक में बयान दिया। वो कहता कि भाई पाकिस्तान के पास जो कश्मीर है वहाँ पर जो लोग हैं वो खुश नहीं है, इंडिया साइड वाले में तो इंडिया बड़ी तरक्की कर रहा है तो वहाँ पर बड़े खुश हैं, मुल्क दूसरे मुल्क हमारे खिलाफ क्यों हो रहे हैं?
ਸਾਡੀ ਮਿਸਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੈ,
मिसमैनेजमेंट है, क्यों नहीं मैनेजमेंट करने आ रही?
ਮਿਸਮੈਨੇਜ। ਇਹ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ 76 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਕਤਦਾਰ ਦੀ ਖਾਤਰ ਨਹੀਂ, ਆਵਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸੋਚਣ, ਲੇਕਿਨ ਆਵਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਗੇ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੀ ਹਾਲਾਤ ਰਹੇਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ।
तो हालात क्या चल रहे हैं आपके? गुजारा करना कैसा मुश्किल है एक मिडिल क्लास बंदे को?
ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਬੰਦਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸੜਕ ਤੇ ਸਮਝ ਲਓ।
चलो छोड़ो, बात ही हो गई। सर जी, अवाम नाल कौन सोचता है जी? जड़ा मुल्क ही ना बना तुम्हारा अवाम के लिए, मुल्क बना है जागीरदारों के लिए, मुल्क बना जी जमींदारों के लिए। जमींदार मतलब जो बड़े कई किले हैं खेतों के, वढेरों के लिए। उसी कौन पूछता है भाई? ਤੈਨੂੰ किसी गिनती में नहीं हो, ਤੁਹਾਡੀ कोई गिनती नहीं है जी, गिनती ना इसी। चलो छोड़ो, बात हो रही थी जी कि Greece ने साथ दे दिया और ये दे दिया। अब देखिए, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं पिछले एक डेढ़ साल से, तो मैं लगातार आपको कह रहा हूं कि जी ट्वेंटी की मीटिंग कराना बड़ी बात नहीं थी जम्मू कश्मीर में, उसके बाद होने वाले काम इंपॉर्टेंट हैं। आप बस टाइमलाइन चेक करो जो जो काम हुए हैं, और मैं आपको हिंट देता रहता हूं, अक्सर हिंट देता रहता हूं। मैंने आपको अभी कुछ दिनों पहले भी हिंट दिया था कि अभी कुछ होगा। देखिए यूएन में आया ना, देखिए कई लेवल्स पर एक साथ काम चल रहा है। सबसे पहले है ग्राउंड लेवल, हमारा जम्मू कश्मीर में ग्राउंड लेवल पर काम चल रहा है। जो उनका हक है उनको मिलना चाहिए, जो कश्मीरी लोग हैं उनको उनका हक मिलना चाहिए। उनको बिजली चाहिए, पानी चाहिए, रोजगार चाहिए, उनको सुख सुविधाएं चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, स्कूल चाहिए, कॉलेज चाहिए, अ, अ, अस्पताल चाहिए, वो सब दिया जा रहा है। ये हो गया एक लेवल का काम। दूसरा लेवल है हमारी डिप्लोमेसी।
हमने जी ट्वेंटी कराया, हमने इसीलिए कराया कि डिप्लोमेट्स आएंगे, वहां के लोग आएंगे, ग्राउंड पे देखेंगे, फिर वापस जाएंगे। तीसरा चल रहा है सोशल मीडिया के थ्रू, जो भी फॉरेनर टूरिस्ट आ रहे हैं, फॉरेनर डेलीगेशंस आ रही हैं, वो सब जम्मू कश्मीर में जाती हैं, वो देखती हैं, फिर वो जाके अपने अपने व्लॉग्स बनाते हैं, अपने वीडियोस बनाते हैं, तो धीरे धीरे ये चीज़ फैल रही है। रियलिटी दिखा रहे हैं ना। फिर आते हैं स्पोर्ट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने देखा अभी हमने फार्मूला फोर रेसिंग कराई डल लेक के पास। आपको क्या लग रहा है कि ऐसे ही कराई हमने? सचिन तेंदुलकर जम्मू कश्मीर में गए, आपको क्या लगता है कि जम्मू कश्मीर में सचिन तेंदुलकर ऐसे ही चले गए? आप प्लानिंग देखिए, आप लोग समझ ही नहीं पाएंगे जिस लेवल की प्लानिंग चल रही है ना और जिस लेवल पे काम हो रहा है, आपकी समझ से बाहर है। आपको बस रिजल्ट दिखने लगेंगे और वो रिजल्ट दिख रहे हैं। मैं फिर कहता हूं, आने वाले कुछ चंद हफ्ते चंद महीने बाद कुछ देखिए, कुछ और नया होने वाला है। हम ऐसा कर देंगे कि पाकिस्तान एकाध कंट्री आपके साथ आएंगे, उसके अलावा कोई नहीं होगा। और जब ये पूरा चक्रव्यूह रच दिया जाएगा, ग्राउंड से लेकर विदेशी रिलेशन से लेकर और हर तरफ, बिजनेस से लेकर हर तरफ, तब फाइनल असॉल्ट होगा। अब उसमें पांच साल लगे, दस साल लगे, पंद्रह साल लगे, तो बहुत स्लो प्रक्रिया है ना, बहुत स्लो। आवाजें उठ रही है ना उधर, क्यों उठ रही हैं? इसलिए आवाजें उठ रही हैं क्योंकि उनको दिखता है कि यार वहां तो तीस रुपए किलो आटा मिल रहा है, पचास रुपए किलो चीनी मिल रही है, चालीस रुपए किलो, गैस सस्ती, बिजली सस्ती, पेट्रोल सस्ता, डीजल सस्ता, गाड़ियां सस्ती, कमाई भी ज्यादा हो रही है उनको, बच्चे उनके अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, लोगों का इलाज अच्छे अस्पतालों में हो रहा है, स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना जबरदस्त है। और चिंता मत कीजिए, कुछ सालों में आपको जम्मू कश्मीर की आईपीएल टीम खेलती हुई नजर आएगी। आज मैं बोल रहा हूं, याद रखिएगा ये बात, जम्मू कश्मीर की आईपीएल टीम याद रखिएगा, आज नहीं पांच साल बाद सही, सोचा मैंने बता दूं। फिर क्या होगा, जम्मू कश्मीर में मैचेस कराए जाएंगे, उसकी भी तैयारी है। बहुत ज्यादा मैं आपको बता नहीं सकता, बोल नहीं सकता, लेकिन प्लानिंग इतनी जबरदस्त है और पाकिस्तान देखता रहेगा बस कि ओह ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ नहीं कर पाएगा। आप बस स्टेप्स गिनिए, 370 का हटना, पैंतीस ए का हटना, स्टोन पेल्टिंग बंद होना, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना, बजट देना, लोगों को अपने साथ करना, सचिन को भेजना, फार्मूला फोर कराना, जी ट्वेंटी कराना, ये स्टेप्स हैं। यूएन में ग्रीस एवं ही आ गया है बोलने।
यूएई सऊदीया ऐसे ही इन्वेस्ट कर रहे हैं। अभी आपको शुरुआती चीज दिख रही है तो बिग प्लान का हिस्सा है बहुत छोटा सा, बिग प्लान कुछ और है। खैर आप लोग बताएं, आप लोग मेरी बातों से कितना सहमत हैं। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।